नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj Jaiswal आपका इस वीडियो में तहे दिल से स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने आपको वादा किया था, आज ये हमारी दूसरी वीडियो है जिसके अंदर हम समझेंगे कि Death Claim का प्रोसेस क्या होता है। अगर आप आपने या आपके परिवार ने LIC की Policy ले रखी है तो उसका Death claim process समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब Death claim आता है तो आपको बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होना पड़ता है अपने एजेंट के ऊपर, या अगर आपको नॉलेज नहीं है तो उस केस में आपको बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो हम आज इस वीडियो में समझेंगे कि डेथ LIC की Death Claim का प्रोसेस क्या है। इसको समझने के लिए हम इसको चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला कि ये Insurance है कैसा, दूसरा कि ये जो Insurance है, जो आप Insurance लेते हैं उस समय आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि आपका जो क्लेम है वो रिजेक्ट ना हो, दूसरा क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए। उसका तीसरा पॉइंट जो हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं जिसके थ्रू आपका जो Death Claim है वो आसानी से आपको मिल सके और टाइमली मिल सके। और चौथा, इसका टैट मतलब टर्न अराउंड टाइम आपके अकाउंट में जो Death Claim है वो कब आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगा। ये कंप्लीट चार प्रोसेस हैं जिसको हम समझेंगे, जिससे आप पूरी तरीके से क्लियर हो जाएंगे और आप आसानी से किसी को भी एडवाइस दे पाएंगे कि LIC का Death Claim का प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले समझते हैं Insurance. आपको पता है आज के समय में Insurance की क्या इंपॉर्टेंस है। आप कितना भी पैसा कमा लें, बट अगर आप अपनी फैमिली को फाइनेंशियली प्रोटेक्ट नहीं करते हैं तो आप समझ लीजिए कि आप एक तरीके से गरीब हैं, क्योंकि अभी तो आप अपने परिवार को सेम लाइफस्टाइल दे पा रहे हैं, बट आपके ना रहने पर हो सकता है कि आपके परिवार को किसी के आगे हाथ फैलाना पड़े अपनी पेट पालने के लिए। तो इसलिए अगर मैं LIC की बात करूं तो सिर्फ पैंतालीस रुपये पर डे पे करके आज आप घर में बैठे हैं तो आपको नहीं लगता कि आपका Insurance होना चाहिए। अगर आप सोचिए कि अगर आप अपना एक करोड़ रुपए का Insurance कराते हैं, एक करोड़ रुपए का Insurance कराने की कीमत पर डे सिर्फ पैंतालीस रुपए, क्या आप अपने ऊपर पैंतालीस रुपए खर्च नहीं कर सकते हैं? अगर आप सिर्फ पैंतालीस रुपए खर्च करके अपना एक करोड़ रुपए का Insurance करा देते हैं और उसकी दौरान Insurance चलते चलते आपके बीच में आपकी डेथ हो जाती है, तो आपके परिवार को Insurance का एक करोड़ रुपए मिल जाएगा। अब आते हैं हम सेकंड पॉइंट पे, Do's and Don'ts. सबसे पहले हम बात करते हैं क्या-क्या चीजें आपको नहीं प्रैक्टिस में लानी चाहिए Policy लेते समय। सबसे पहला, जो भी इंफॉर्मेशन आप अपने एजेंट को दे रहे हैं, अपने इंफॉर्मेशन जो भी दे रहे हैं, पर्सनल डिटेल्स, आपकी हैबिट्स, आप ड्रिंकिंग करते हैं, स्मोक करते हैं या नहीं करते हैं, आपको किस तरह के शौक हैं, हॉबीज किस तरह की हैं। दूसरा, आपका जो मेडिकल हिस्ट्री है, अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट हुए हैं पिछले पाँच साल के अंदर, चाहे बुखार की वजह से भी एडमिट हुए हैं, आपको अपनी सारी मेडिकल हिस्ट्री उनको डिस्कस करनी होगी। आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं रेगुलर बेस पे, वो डिस्कस करनी चाहिए। उसके बाद तीसरा, आपकी फैमिली हिस्ट्री। अगर आपकी फैमिली की जो भी हिस्ट्री है, आपकी फैमिली में किसी की डेथ हुई है और वो किस कारण से हुई, अगर वो आपका एजेंट आपके फॉर्म के अंदर लिखा हुआ आपसे मांग रहा है तो आपको देनी चाहिए। अब बात करते हैं कि जो आपकी फाइनेंस, आपकी जॉब रिलेटेड जो भी क्वेरीज हैं उस फॉर्म के अंदर, वो आपको करेक्ट देनी चाहिए।
निचोड़ सारा यह है कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन देनी है बिल्कुल सही देनी है, साथ में कोई भी डॉक्यूमेंट फेक नहीं लगाना है, एडिट, एडिटेड नहीं लगाना है। आखिरी में जब भी आप पॉलिसी लेते हैं तो उस फॉर्म को जब आप अपने एजेंट से भरवाते हैं तो एक बार उस पर नज़र जरूर डालिएगा, जिससे कि आप क्रॉस वेरीफाई कर पाएंगे कि आपकी कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं हुई जिससे आपका नाम गलत नहीं होगा, नॉमिनी की स्पेलिंग मिस्टेक नहीं हुई है, नॉमिनी का नाम बिल्कुल सही है, एज सही है, एड्रेस आपका बिल्कुल सही है। अब आते हैं क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सबसे पहला, जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं बिल्कुल सही देना चाहिए, जैसे मैंने आपको डोंट्स में बताया। दूसरा, आपका जो प्रीमियम है, कभी भी प्रीमियम आपका छूटना नहीं चाहिए। अगर आपका प्रीमियम की डेट मार्च में तीन तारीख को है तो तीन तारीख या तीन तारीख से पहले आप अपनी पॉलिसी का प्रीमियम जमा करा दीजिए, क्योंकि अमाउंट तो सिर्फ छोटा सा है बट उसके ऊपर जो आपकी फाइनेंशियल लाइबिलिटी आपके परिवार के अगेंस्ट है वो एक करोड़ रुपए की है या दो करोड़ रुपए की, जितना का आपने Insurance ले रखा है, तो उसको मत छूटने दीजिए, क्योंकि term insurance के अंदर आपको ग्रेस पीरियड की फैसिलिटी बहुत कम होती है। तीसरा, कोई भी जब भी आप किसी को पॉलिसी लेते हैं तो अपने एजेंट से बोलिए कि मेरे को जो फॉर्म आप मेरा सबमिट कर रहे हैं उसकी सॉफ्ट कॉपी मेरे को मेरे बॉन्ड के साथ जरूर दीजिए, जिससे कि आपको आगे भी पता रहेगा या आपकी फैमिली, आपके ना रहने पर आपकी फैमिली को पता रहेगा कि आपने क्या-क्या इन्फॉर्मेशन वहां पे दी है या एजेंट ने कोई गलत इन्फॉर्मेशन आगे ना दे रखी हो। आखिरी, अपने नॉमिनी को वाइजली सिलेक्ट करिए। अगर आपको लगता है कि आपकी फैमिली में आपके बच्चे हैं, आपकी वाइफ है, आपकी माता जी हैं और तीनों की इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल लाइबिलिटी आपके ऊपर है, तो you can even choose कि आपके जो नॉमिनी है उसमें दस परसेंट किसी को जाए, बीस परसेंट किसी को जाए और किसी को तीस परसेंट जाए, या आप एक बंदे को नॉमिनी असाइन कर सकते हैं। अब, अब आते हैं Death Claim के ऊपर आपको डॉक्यूमेंट्स कौन सा लगता है, जो हमारा थर्ड चैप्टर है। Death Claim के अंदर सबसे पहला जो लगता है आपको death certificate, original death certificate चाहिए आप जो पॉलिसी होल्डर है उसका। दूसरा, एक इंटीमेशन लेटर चाहिए होता है जो LIC of India के नाम पे होगा, जिसके अंदर मेंशन होता है कि पॉलिसी होल्डर का नाम, उसका पॉलिसी नंबर, उसकी डेथ कब हुई है, उसका डेथ का रीजन क्या है। वो चाहे आप अपने बाय हैंड लिख सकते हैं या किसी से टाइप करा के प्रिंट आउट लेके आ सकते हैं और उसको अटैच कर सकते हैं। तीसरा, original बॉन्ड की कॉपी देनी होगी। चौथा, जो आपका Death Claim form है वो आपको LIC के ऑफिस से भी मिल जाएगा, तो आपको Death Claim form जरूर देना है। ये चार चीजें, ये चार चीजों के साथ में पॉलिसी होल्डर का आधार कार्ड, कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ, जैसे कि हम आधार कार्ड बोल रहे हैं, आइडेंटिटी प्रूफ साथ में लगा गया। ये पांच डॉक्यूमेंट होंगे पॉलिसी होल्डर के। उसके बाद में नॉमिनी के डॉक्यूमेंट की बात मैं अगर करूं तो नॉमिनी का आधार कार्ड चाहिए होगा, नॉमिनी का पैन कार्ड, नॉमिनी की बैंक की डिटेल्स, साथ में एक नेफ्ट का फॉर्म। अगर कैंसिल चेक है, कैंसिल चेक के ऊपर, चेकबुक के ऊपर उसका नाम प्रिंटेड है नॉमिनी का, तो कैंसिल चेक दे सकते हैं, अदरवाइज पासबुक की फ्रंट की कॉपी जिसपे उसकी बैंक की डिटेल्स होंगी। ये डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद Death claim का processing time जो होता है उसके अंदर दो स्टेजेस आते हैं, पहला EARLY DEATH CLAIM, दूसरा non early death claim. Early death claim के अंदर वो केसेस आते हैं जिसके अंदर कि आपने आज Policy ली है और with in three years policy holder की डेथ हो गई, तो उसके अंदर इन्वेस्टिगेशन का थोड़ा सा टाइम ज़्यादा होता है। उसमें क्रॉस चेकिंग हो, जरूर होती है कि कहीं Policy होल्डर ने कोई भी इंफॉर्मेशन फैक्ट्स छुपाए तो नहीं है, किसी पर्पसली तो Policy नहीं ली है। उस केस के अंदर में जो processing time होता है वो थर्टी डेज का होता है, थर्टी working days. वहीं पे नॉर्मल अगर आपका सब कुछ ठीक है और नॉन EARLY DEATH CLAIM है तो उसके अंदर जो processing time होता है ten to fifteen working days में नॉमिनी के अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया जाता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है। एक चीज ऐड करना चाहूंगा कि अगर Policy होल्डर की death due to suicide, accident या मर्डर से हुई है तो उस केस के अंदर पुलिस की वेरिफिकेशन रिपोर्ट, पुलिस की एक पूरी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है, साथ में एफआईआर की कॉपी, ये दे, ये साथ में लगाना जरूरी है। वहीं पे अगर पेशेंट की डेथ तीन साल, मतलब Policy होल्डर की डेथ तीन साल से पहले हुई है और किसी हॉस्पिटल में जाकर डेथ हुई है बीमारी से, तो उस केस के अंदर हॉस्पिटल की पूरी कंप्लीट समरी, हॉस्पिटल ने पूरी जो डिस्चार्ज समरी बनाई होगी, ट्रीटमेंट समरी बनाई होगी, वो कंप्लीट समरी लगानी जरूरी है। तो ये है complete process Death Claim का, जिसके थ्रू आप अपना और अपने परिवार का समय बचा सकते हैं और परेशानियों से बच सकते हैं और लोगों को गाइड भी कर सकते हैं कि किस तरह से Death Claim ले सकते हैं। बाकी इजी स्टेप ये रहता है कि डॉक्यूमेंट्स अरेंज करिए और नियर बाय किसी भी LIC एजेंट को बोलिएगा तो वो भी आपकी हेल्प कर सकता है अगर आप डायरेक्ट ब्रांच में नहीं जाना चाहते। तो ये थी complete video Death Claim के बारे में कि Death Claim का प्रोसेस क्या होता है, क्या डॉक्यूमेंट्स, Documentation लगती है, जिससे कि आपको और, और लोगों को हेल्प मिल सके Death Claim लेने में और किसी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। अंत में कल मैं आपके सामने एक और वीडियो लेके आने वाला हूं जिसके अंदर समझेंगे कि मैच्योरिटी लेना के लिए आपको क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो प्लीज़ इस वीडियो चैनल पे बने रहें और लोगों के साथ शेयर करें। अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। जैसे कि मेरी कल की वीडियो मैंने आपसे बोला था, अगर आपके पास कोई क्वेरी हो, आप किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर कमेंट करें। Death Claim से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें। अंत में अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा जिससे ये इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंच सके और जो मेरी मेहनत है आप लोगों के सामने और लोगों के सामने पहुंच सके। आपका एक लाइक मेरे को बहुत मोटिवेट करता है, प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।